हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर इस क्लास में आप सबका स्वागत करते हैं, जिसमें आज आपको पढ़ा रहे हैं एनवायरनमेंट क्लास फोर, जिसमें चैप्टर चल रहा है eight, parts and function of plant, पौधा और उसके विभिन्न भागों के कार्य। जिसमें आज पढ़ाने वाले हैं लीफ यानी पत्ती के बारे में, क्या होती पत्ती, कहाँ पर होती है और उसके क्या क्या वर्क होते हैं, ये इसमें हम सीखने वाले हैं। देखते हैं लीफ। लीफ पत्ती। Leaf is an important part among the parts of the plant that are found above the ground. ये कह रहे पौधे के अंदर जितने भी भाग होते हैं उन सब में सबसे महत्वपूर्ण जो भाग होता है वो क्या होता है, लीफ होती है, पत्ती। Leaf is an important part, पत्ती एक बहुत महत्वपूर्ण भाग होती है अमंग द पार्ट, उन सभी भागों में that are found above the ground, जो जमीन से ऊपर पौधे में पाए जाते हैं, यानी रूट को छोड़ करके। अबव द ग्राउंड से मतलब है अगर पौधे की जड़ों को छोड़ दें, उसके बाद उसमें स्टेम और ब्रांचेस और लीफ, फिर उसके बाद फ्लावर एंड फ्रूट है। तो इन सभी में ये कह रहे हैं सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई पार्ट है तो वो है उस पेड़ की लीफ, पत्ती। Branches of the plant bear leaves, bear means होता है धारण करना, जैसे चेक बियरर, चेक धारक, बंदूक मतलब गन बियरर, बंदूक धारक, ये कह सकते हैं, राइफल बियरर, राइफल धारक। तो branches of the plant bear leaves, किसी पेड़ की जो ब्रांचेस शाखाएँ होती हैं, टहनियाँ, वो पत्तियों को धारण करती हैं। कहने मतलब है किसी पेड़ की टहनियों में पत्तियाँ निकलती हैं। Most of the plant have green leaves. अब ये कह रहे हैं अधिकतर, यानी लगभग नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी पॉइंट, लगभग हंड्रेड परसेंट ही मान लीजिएगा, बहुत कम एक दो छोड़ करके ना सभी पेड़ के पेड़ों की जो पत्तियां होती हैं वो ग्रीन कलर की ही होती है। Most of the plant have green leaves, अधिकतर पेड़ों की पत्तियां हरे रंग की होती हैं। The green colour of the leaves is due to the, अब ये कह रहे पत्ती का रंग हरा होता क्यों है? The green colour of the leaves is due to the presence of pigment. एक पिगमेंट होता है, एक ऐसा पदार्थ होता है उसके अंदर जिसका नाम होता है क्लोरोफिल, पर्णहरिम या हरित लवक। हिंदी में इसको पर्णहरिम या हरित लवक कह सकते हैं, इंग्लिश में इसको क्लोरोफिल कहते हैं। तो एक पिगमेंट होता है क्लोरोफिल, इसकी वजह से पत्तियों का जो रंग होता है वो ग्रीन यानी हरा रंग होता है। इस पर साफ लिखा हुआ था green colour of the leaves is due to the presence of pigment called chlorophyll. एक ऐसा सबस्टेंस पदार्थ होता है उस पत्तियों के अंदर जिसकी वजह से पत्तियां हरी होती हैं, उसका नाम होता है chlorophyll. The flattened part of the leaf is called the lamina. मतलब जो चपटा भाग, समतल भाग जो पत्ती का होता है, फ्लैटेंडेड पार्ट यानी जो चपटा भाग पत्ती का होता है वो क्या होता है, उसका लैमना कहते हैं। लैमना का मतलब होता है समतल भाग, जो एक प्लेन एरिया होती है पत्ती की, जिस पर जैसे ये ऊपर का टोटल टोटल ये है, ये लैमना कहलाता है। इट हैज टू सरफेस. अब इस लैमना के दो भाग होते हैं, यानी जैसे मान लीजिएगा इस प्रकार से एक इधर का सरफेस है और एक इधर का सरफेस है, तो ये it has two surface, upper surface and lower surface. और पत्ती में दो सरफेस होते हैं, दो तल होते हैं, एक ऊपर और एक नीचे।
Upper surface and lower surface, ऊपर का सरफेस और नीचे का surface. These surface have tiny pores. Tiny pores का मतलब होता है छोटे छोटे छिद्र, कॉल्ड स्टोमेटा, जिन्हें स्टोमेटा कहते हैं। और इन सरफेस पर छोटे छोटे पोर यानी छिद्र होते हैं जिन्हें हम स्टोमेटा कहते हैं। स्टोमेटा का मतलब होता है जैसे हम ना सांस लेने के लिए नाक का प्रयोग करते हैं, इसी प्रकार से ऐसे कार्य सांस लेने वाले, सांस छोड़ने वाले जो कार्य होते हैं वो किसी पौधे में जो स्टोमेटा होते हैं, छोटे छोटे रंध्र होते हैं, छिद्र, वो वो करते हैं, जिन्हें हम स्टोमेटा या रंध्र कह सकते हैं। A large number of stomata are found on the lower surface of the leaf. अब लोअर सरफेस पे क्यों होते हैं, अपर सरफेस पे नहीं होते? ये जो स्टोमेटा होते हैं, पत्ती का जो ऐसी पत्ती लटकती है तो उसके नीचे वाले सम, इस पे तल पर ये स्टोमेटा होते हैं। इसका कारण ये होती है कि जैसे जो गैसें इसे चाहिए होती हैं, अनवांटेड गैसें जो हमारे काम की नहीं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, धुआँ है, तो वो नीचे से ही तो ऊपर को जाएगा ज़मीन से, इसलिए वो नीचे के समतल पे ये पत्तियों को होते हैं जिनसे उनका कांटेक्ट सीधा सीधा कार्बन डाइऑक्साइड से या धुएँ से हो सके, जो ये श्वसन में लेते हैं फिर फोटोसिंथेसिस में। A large number of the stomata are found on the lower surface of the leaf. पत्ती के निचले सतह पर बहुत बड़ी संख्या में ये स्टोमेटा पाए जाते हैं। थ्रू दीज पोर्स, अब इन रंध्रों को या इन छिद्रों की सहायता से exchange gas from the environment, हमारे वायुमंडल जो मंडल है, हमारा वातावरण है, हमारा परिवेश है, उसकी गैसें ये अदला बदली करती है। एक्सचेंज का मतलब होता है अदला बदली करना इन पोर्स की सहायता से। जैसे हम नाक से सांस लेते हैं और नाक से ही सांस छोड़ते भी हैं, तो ये जो पोर्स होते हैं स्टोमेटा, ये सांस को लेते भी हैं, लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, जब छोड़ते हैं तो वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं जो हमारे काम में आती है। तो ये गैस की अदला बदली इन्हीं रंध्र के द्वारा करते हैं। Leaves perform all their function with the help of stomata. अब ये कह रहे पत्ती अपने सभी कार्य जो करती है इन स्टोमेटा की मदद से ही करती। Leaves perform all their function, पत्ती अपने सभी कार्यों को अंजाम देती है with the help of stomata, in stomata, इन रंध्रों की मदद से। अब देखिएगा जो मुख्य कार्य और जो पत्ती के हैं वो क्या है, फंक्शन ऑफ लीफ, पत्ती के कार्य। पहला कार्य फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण का कार्य करना। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में दिन के टाइम फोटोसिंथेसिस का रिएक्शन होता है, ये भी पत्ती के द्वारा ही पूर्ण किया जाता है। दूसरा वर्क है ट्रांसपिरेशन यानी बाष्पोत्सर्जन। अधिक पानी की जो मात्रा पौधे में पहुँच जाती है उन पर, उस पानी का पत्तियाँ वायुमंडल में बाष्पोत्सर्जन कर देती हैं, यानी वायुमंडल में उड़ा देती हैं। उस पानी को अपने पास स्टोर करके या वापस रूट में नया भेज करके वह वायुमंडल में उसे बाष्प के रूप में उड़ा देती हैं। तो ये दूसरा काम हो गया लीव्स का। थर्ड वर्क है रेस्पिरेशन, यानी श्वसन करना। और रात के टाइम में यही पत्तियां इन रंध्रों की सहायता से श्वसन भी करते हैं। तो ये तीन इसके कार्य थे जो नेक्स्ट क्लास में हम डिटेल में पढ़ेंगे, फोटोसिंथेसिस, ट्रांसपायरेशन और रेस्पिरेशन। इस क्लास में इतना ही, देखेंगे नेक्स्ट क्लास में ये कार्य डिटेल में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।